दोस्तों आप देख रहे हैं TVS scooty pep plus BS6 का Matt edition. इस Scooty को स्पेशली महिलाओं के लिए बनाया गया है जो एक लाइट वेट स्कूटर चलाना पसंद करती हैं और जिसकी डिजाइन भी काफ़ी अच्छी हो। Scooty pep plus में दो वेरिएंट आते हैं, ग्लॉसी एंड Matt edition. इसके फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर इसका जो वाइजर है वो रेड मैट फिनिश में दिया गया है और इसकी जो हेलोजन हेडलैम्प यहाँ पर आपको मिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ। और इसके एप्रेन की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी की लाइट मिल जाती है और नीचे की साइड में tvs का स्टिकर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको रेड और ब्लैक मैट फिनिश देखने को मिल जाती है इसके एप्रेन के ऊपर। यहाँ पर आपको पेप प्लस का स्टिकर देखने को मिल जाता है और इसके जो इंडिकेटर हैं वही आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं जो कि लॉन्गर टाइप के हैं। और यहाँ से आप इसके जो है एप्रेन को देख सकते हो जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। और यहाँ पर आपको फ्रंट वाला मडगार्ड नहीं मिलता है, इसकी बॉडी के स्ट्रक्चर को ही फ्रंट वाला मडगार्ड बना दिया है। और यहाँ पर आपको तीन डबल जीरो दस का टायर साइज मिल जाता है और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसमें सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं और इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिए गए हैं। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी बॉडी पैनल में डुअल कलर का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर 135 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट और इसके बॉडी पैनल पर Scooty Pep Plus का थ्री में लोगो देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है। और इसकी सीट की बात करें तो इसकी जो सीट की जो कुशनिंग है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, मीडियम क्वालिटी की सीट दी गई है। अब दोस्तों इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का ग्रैब हैंडल मिल जाता है और इसके पीछे की साइड में यहाँ पर सामान रखने के लिए थोड़ा सा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर इसका जो टेल लैम्प है वो बल्ब वाला दिया गया है और इसके जो इंडिकेटर हैं वो भी आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं और इसके नीचे की साइड में रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में भी Scooty Pep Plus का थ्री में लोगो और इसके ऊपर की साइड में बूट स्पेस को ओपन करने के लिए लॉकर दिया गया है और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हैं जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए और यहाँ पर आपको एक हुक मिल जाता है और मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की सुविधा मिल जाती है। और इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर फुली एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल दिया है और इसके ऊपर इकोनॉमी लाइट और यहाँ पर turn signal indication light, fuel meter और मैन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और इंजन माल फंक्शन लाइट देखने को मिल जाती हैं। और इसके हैंडल बार रोड की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको जो है low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच दिया गया है। इसमें सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाता है। और इसके दूसरी साइड में देखें तो यहाँ भी आपको जो है लीवर का लॉक देखने को मिल जाता है। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको जो है मेन हेडलाइट का स्विच और यहाँ पर आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो सबसे पहले हम इसकी चाबी से इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है 19 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको टू लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। और जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो इसका जो बूट स्पेस है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है। यहाँ पर आप अपना हेलमेट भी और थोड़ा बहुत सामान भी रख कर ले जा सकते हैं। और यहाँ पर आपको एलईडी की कोई भी लाइट देखने को नहीं मिलती है इसके नीचे की साइड में। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको लेडीज पिलियन के लिए फुटरेस्ट दिया गया है जो कि एल्यूमिनियम का है, ब्लैक मैट फिनिश के साथ। और यहाँ से आप इसके इंजन को देख सकते हो। यहाँ पर इसके पीछे वाला जो टायर साइज है वो तीन डबल जीरो दस का दिया गया है। इसमें ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और एक सौ दस एम एम की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके ऊपर की साइड में coil spring with hydraulic damper type के सस्पेंशन दिए गए हैं। अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया गया है 87.8 सीसी का air cooled four stroke single cylinder ETFI technology BS6 fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 5.4 पीएस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 6.5 एनएम का 3500 आरपीएम पर।
तो जैसा कि यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिजाइन को देख सकते हो, जिसके ऊपर एक मेटल की प्लेट दी गई है और इसके पीछे की साइड में एक मेटल की भी क्रोम की प्लेट भी मिलती है, जो कि अभी असेंबल नहीं है, जो कि बूट स्पेस में रखी है। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का और इसके इंजन का साउंड सुना देता हूँ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं इस Scooty को।
तो जैसा कि दोस्तों Scooty जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड नोट कर सकते हो। आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों इसका जो माइलेज है वो पैंसठ से सत्तर किलोमीटर का आसानी से मिल जाता है इस स्कूटर में।
तो
मैं बात करूँ इसके प्राइस की तो TVS scooty pep plus के Matt edition की ऑन रोड कीमत है चौहत्तर हज़ार दो सौ तीस रुपये। यह ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है बंगाल TVS बिराटी शोरूम कोलकाता की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप मेरे को कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम।
मैं आपको आपकी सिटी का on road price TVS Scooty Pep Plus का रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।